Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम लोग June माह के current affairs के बारे में देखेंगे। अब तक हम लोग जनवरी से मई तक के current affairs के बारे में देख चुके हैं 2021 के, जो कि आपकी वन लाइनर सीरीज है। तो इसमें हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम महत्वपूर्ण दिवस को देखते हैं June माह के। तो एक June को क्या मनाया जाता है, वो होता है आपका विश्व दुग्ध दिवस, ठीक है। अगर विश्व साइकिल दिवस पूछा जाएगा तो ये होता है आपका तीन June को। और इस महीने में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो होता है आपका विश्व पर्यावरण दिवस, जो कि कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है पाँच June को। और इस बार की थीम क्या थी इसकी, तो पर्यावरण दिवस की थीम थी री इमेजिन, रिक्रिएट और रीस्टोर, ठीक है। और इसका मेज़बान देश कौन होता है, हर साल एक मेज़बान देश होता है। इस साल का जो मेज़बान देश था वो कौन था, वो था पाकिस्तान, ओके। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब होता है, तो सात June को होता है। इसकी थीम क्या थी, safe food today for healthy tomorrow, ठीक है। ये आपकी विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस हो गया सात June को। रक्तदाता दिवस यानी कि रक्तदान करने का दिवस, विश्व रक्तदाता दिवस है, ये चौदह June को मनाया जाता है। ये भी जो है इंपॉर्टेंट है आपका, याद रखिएगा इसको। विश्व मरुस्थलीय और सूखा रोकथाम दिवस, तो ये होता है आपके सत्रह June को, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस कब मनाया जाता है, तो आप सब जानते हैं इक्कीस June को मनाया जाता है। इस बार की जो थीम थी वो थी योगा for वेल बीइंग, ठीक है। वेगा योगा for वेल बीइंग और योगा for वेलनेस आप लोग याद रखिएगा, ठीक है ना, वेलनेस। विश्व संगीत दिवस भी इसी दिन होता है, ठीक है। जिस दिन आपका विश्व योगा दिवस होता है उसी दिन विश्व संगीत दिवस होता है, वर्ल्ड म्यूजिक डे, इक्कीस June को ही। और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस, ठीक है, इस बार ओलंपिक्स होने वाले हैं तो ये ओलंपिक दिवस भी आप जरूर याद रखिएगा। तेईस June को जो है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। और आपका अगला है कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, सांख्यिकी दिवस होता है उनतीस June को, ठीक है। अगर आपको पता हो कि ये विश्व सांख्यिकी दिवस किसके जन्म दिवस पे मनाया जाता है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम अब स्टार्ट करते हैं आपके वन लाइनर्स को, ठीक है, June माह के इंपॉर्टेंट current affairs को। तो ये आप याद रखना कि टीवी नरेंद्रन ये नाम है। ये पहले जो है क्या थे, ये टाटा स्टील लिमिटेड में मुख्य कार्यकारी अधिकारी थे और प्रबंध निदेशक थे, लेकिन अब टीवी नरेंद्रन जो हैं ये भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष जो है बने हैं। तो ये वाला क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछा जाता है कि भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है, तो वो है टीवी नरेंद्रन, ठीक है, कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज। तो इसके अध्यक्ष कौन हो गए, टीवी नरेंद्रन। ये आपका पहला जो है इंपॉर्टेंट था। अब दूसरा देखते हैं हम लोग, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन। ये आप जानते हैं इस ये आपका किसका फुल फॉर्म है, ये ये है नाटो का full form, North Atlantic Treaty Organisation. तो ना ये जो नाटो है ये यूरोप में स्टीड फास्ट डिफेंडर 21 जो है ये सैन्य अभ्यास आयोजित कर रहा है। तो स्टीड फास्ट डिफेंडर 21 आप याद रखेंगे किससे संबंधित है, तो ये संबंधित है नाटो से, ओके। नाटो का मुख्यालय पूछा जाता है कभी कभार, तो ये आपके ब्रसेल्स बेल्जियम में है, ठीक। अगला आपका, यूपको ने दुनिया भर के किसानों के लिए दुनिया का पहला नैनो यूरिया पेश किया।
तो दुनिया का फर्स्ट नैनो यूरिया जो है किसने बनाया है? तो नैनो यूरिया बनाया है इफ्को ने, ठीक है। इफ्को का जो मुख्यालय है ये कहाँ पे है? नई दिल्ली में, और इसकी स्थापना जो है 3 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी। स्थापना इंपॉर्टेंट इतनी नहीं है, लेकिन आप ये जरूर याद रखिएगा कि नैनो यूरिया किसने बनाया, तो ये क्योंकि ये दुनिया का पहली, दुनिया में पहली बार बनाया गया है, तो किसने बनाया? इफ्को ने, याद रखना। इसाक हर्जोग बने इजराइल के राष्ट्रपति। तो इसाक हर्जोग जो है इजराइल के राष्ट्रपति बने हैं, तो इसके साथ ही आप लोग कमेंट करेंगे कि इजराइल के प्रधानमंत्री कौन हैं, ठीक है ना। इजराइल के नए प्रधानमंत्री जो बनाए गए हैं वो कौन है? तो ये जो है इसाक हर्जोग क्या है, ये नए राष्ट्रपति बने हैं। इजराइल की राजधानी जो है यरूशलेम में है और मुद्रा क्या है? इजरायली सेकेल, ठीक। चीन ने इंसान में बर्ड फ्लू एच टेन एन थ्री का पहला केस रिपोर्ट किया। तो जो अब ये वाला जो है, इसके पहले भी बर्ड फ्लू था, लेकिन इसका जो ये वाला वेरिएंट है एच टेन थ्री, ये सबसे पहले कहाँ मिला? तो ये मिला है आपके चाइना में, ठीक है। चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग, और वहाँ की मुद्रा क्या है? रेनमिनबी, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं, व्हाट्सएप ने परेश बी लाल को भारत के लिए शिकायत अधिकारी नियुक्त किया। तो भारत के लिए जो शिकायत अधिकारी जो है व्हाट्सएप ने नियुक्त किया है वो कौन है? तो वो हैं आपके परेश बी लाल, ठीक है। तो ये नाम भी आप याद रखना, परेश बी लाल को जो है व्हाट्सएप के लिए शिकायत अधिकारी बनाया गया। इसके अलावा अगर आप लोगों को पता हो तो आप लोग Facebook का कमेंट करिएगा, ठीक है, क्योंकि Facebook का जो है शिकायत अधिकारी भी बनाया जा चुका है। तो Facebook का शिकायत अधिकारी कौन बनाया गया है उनका नाम आप लोग कमेंट करेंगे। व्हाट्सएप कब स्थापित हुआ था? 2009 में, और इसकी संस्थापक कौन थे? जॉन कॉम और ब्रायन एक्टन, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं seventh number, lieutenant general Pradeep Chandran Nair ने असम राइफल्स के महानिदेशक का कार्यभार संभाला है। तो असम राइफल्स जो है एक इम्पॉर्टेंट संस्था है सशस्त्र सीमा के लिए, समस्त सशस्त्र सुरक्षा के लिए। तो ये जो है इसके जो महानिदेशक बनाए गए हैं, कौन बनाया गया है? प्रदीप चंद्रन नायर को, ठीक है। और असम राइफल्स 1835 में अस्तित्व में आया था। असम राइफल्स का मुख्यालय आपसे पूछा जाता है जनरल नॉलेज में, तो इसका मुख्यालय कहाँ पे है? शिलांग, मेघालय में। और असम राइफल्स को जो है उत्तर पूर्व का प्रहरी भी कहा जाता है, ये भी आपके जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, ठीक है। इसके अलावा याद रखना कि ये केन्या के हैं, कौन है ये? Patrick Amoth. Doctor Patrick Amoth कहाँ के हैं? आप याद रखना देश का नाम केन्या के हैं। इनको डब्ल्यू एच ओ का कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है, ठीक है। और डॉक्टर पैट्रिक अमोथ ने डॉक्टर हर्षवर्धन की जगह ली थी। जो ये कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष होता है ये एक वर्ष के लिए चुना जाता है ना, ठीक है। तो पिछले वर्ष जो है ये कौन था? तो पिछले वर्ष जो भारत के स्वास्थ्य स्वास्थ्य मंत्री थे डॉक्टर हर्षवर्धन, इनको जो है अब डब्ल्यू एच ओ को कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया था, लेकिन इस वर्ष जो है डॉक्टर पैट्रिक अमोथ को बनाया गया, ठीक है, और ये केन्या के हैं।
अगला है आपका भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ब्रिक्स के विदेश मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की। तो ब्रिक्स की जो है बैठक इस साल कितनी भी बार होगी तो उसकी जो है अध्यक्षता भारत ही करेगा। तो 2021 में ब्रिक्स की बैठक कौन कर रहा है? तो वो कर रहा है इंडिया, ठीक है ना। तो ये याद रखना कि 2021 में ब्रिक्स की कोई भी बैठक होगी तो उसमें जो है भारत ही जो है अध्यक्षता करेगा। व्हाट्सएप के माध्यम से ग्रामीण आबादी में कोविड का पता लगाने के लिए एक्सरे सेतु लॉन्च किया गया, ठीक। तो एक्सरे सेतु जो है लॉन्च किया गया किसके द्वारा? व्हाट्सएप के माध्यम से ग्रामीण आबादी में कोविड का पता लगाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? तो वो है आपका एक्सरे सेतु, ठीक। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री कौन है? तो ये आप जानते हैं केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण और मंत्री हैं आपके नरेंद्र सिंह तोमर। इन्होंने छत्तीसगढ़ में Indus best mega food park का उद्घाटन किया। तो Indus best mega food park का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो ये किया गया है छत्तीसगढ़ में नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा, ठीक है। और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो ये हैं आपके भूपेश बघेल और वहाँ की राज्यपाल जो है जून में अनुसुईया उइके, ठीक है। अगला आपका केरल ने नीति आयोग के एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 के तीसरे संस्करण में शीर्ष स्थान बर, बरकरार रखा। तो ये एसडीजी इंडिया क्या है आप सब जानते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य, ठीक है ना। इसमें जो है इंडिया भी अपना इंडेक्स जारी करता है। तो इसमें जो है केरल जो है पह, पिछले तीन बार से लगातार पहले स्थान पे आ रहा है, ठीक है ना। तो और जो भारत में एसडीजी इंडेक्स जारी किया जाता है, यानी कि सतत विकास लक्ष्य जो भारत के लिए जारी किया जाता है, भारत के अंदर के लिए, वो नीति आयोग जारी करता है, ठीक। और इसमें बिहार सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य घोषित किया गया है। भारतीय नौसेना का हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण पोत, जिसका नाम क्या है, संध्यक, ये 40 वर्षों तक राष्ट्र की सेवा करने के बाद सेवा मुक्त हो जाएगा। तो संध्यक एक जहाज है, ठीक है, ये भी जो है एक सर्वेक्षण पोत था भारतीय नौसेना का, 40 वर्षों बाद जो है इसको भी सेवा मुक्त किया जा रहा है। ओके, अगला हम लोग देखते हैं अब, ये हैं आपके मॉरिशस के पूर्व प्रधानमंत्री, जिनका नाम क्या था, अनिरुद्ध जगन्नाथ, ठीक है ना। इनका हो गया निधन, आप इनको जरूर याद रखना, ये मॉरिशस के पहले प्रधानमंत्री थे, अभी इनका निधन हो गया है। और इनको जो है भारत की ओर से पद्म विभूषण पुरस्कार भी प्रदान किया गया था, ठीक है ना। डेविड डायोप, एक नाम याद रखना इसको, क्योंकि इनको जो है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, यानी कि आप जिसको बोलते हैं मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, ये जीता है इन्होंने, ठीक है ना। ये आपके फ्रांस के हैं, फ्रांसीसी उपन्यासकार, और किस उपन्यास के लिए जीता है, at night all blood is black के लिए डेविड डायोप को जो है इस बार अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दिया गया है जून माह में, ठीक। नोवाक जोकोविक ने बेलग्रेड ओपन में अपने कैरियर का तिरासीवां खिताब जीता। तो बेलग्रेड ओपन जो है किसने जीता, नोवाक जोकोविक ने। इसके अलावा जो आपका main open tennis open tournament होते हैं, जिसमें से अभी तक तीन हो चुके हैं। विम्बलडन हो चुका है, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो चुका है और फ्रेंच ओपन हो चुका है। ये तीनों भी किसने जीता है? तो ये तीनों भी मेंस सिंगल में जो है नोवाक जोकोविक ने ही जीता है, ठीक है ना। मध्य प्रदेश में जो है एक अंकुर योजना स्टार्ट की गई है और ये क्यों जो है अंकुर योजना का क्या उद्देश्य है? तो मध्य प्रदेश की अंकुर योजना का उद्देश्य है मानसून के दौरान पेड़ लगाने पर जो है उसको सम्मानित किया जाएगा। आप मानसून के दौरान पेड़ लगाएंगे, उसके बाद कुछ दिनों बाद उसकी फ़ोटो खींच के जो है आप भेजेंगे तो आपको जो है इसके लिए सम्मानित किया जाएगा। तो अंकुर योजना कहाँ की है? मध्य प्रदेश की है, ठीक। अगला जो है इंपॉर्टेंट है, इस ये नाम आप ज़रूर याद रखना, रणजीत सिंह डिसाले, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि जो है इनको 2020 में ग्लोबल teacher अवार्ड से सम्मानित किया गया था और ये ग्लोबल teacher अवार्ड से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय भी थे। अब इनको जो है क्या किया गया है, अब इनको जो है 2021 से 2024 तक के लिए विश्व बैंक का शिक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है, ठीक है। 2020 में इन्होंने ग्लोबल teacher अवार्ड जीता था। अब जो है 2021 में जो है June 2021 से दो, June 2024 तक के लिए इनको विश्व बैंक का शिक्षा सलाहकार घोषित किया गया है, ठीक है। तो ये नाम जरूर याद रखना आप लोग, रणजीत रणजीत सिंह डिसाले। और ये कहाँ के हैं? तो ये है महाराष्ट्र के, ठीक है, महाराष्ट्र के हैं ये, ये भी आप याद रखना। विश्व बैंक का मुख्यालय आपसे पूछा जाता है कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका में। इसके अलावा इसका जो गठन है तो ये जुलाई 1944 में हुआ था। अधिकतर का जो है गठन 1945 या उसके बाद ही हुआ है। आप लेकिन विश्व बैंक का याद रखना, विश्व बैंक का जुलाई 1944 में हुआ है। और विश्व बैंक के अध्यक्ष अगर आपसे पूछ लिया जाए तो डेविड मलपास का नाम, ठीक है ना। तो ये नाम ये इंपॉर्टेंट है, ये last के तीनों current क्या कहते हैं स्टैटिक जीके में आपसे पूछ लिए जाते हैं। अब आपका है सीबीएसई के पाठ्यक्रम में कोडिंग और डेटा विज्ञान, ठीक है। कोडिंग आपका जो है प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेज जो होती हैं वो होती हैं, उसके अलावा डेटा साइंस जो है होता है, तो डेटा साइंस को भी एक विषय के रूप में शुरू करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ साझेदारी की है किसने? सीबीएसई ने। सीबीएसई के अध्यक्ष का नाम आप याद रखना मनोज आहूजा, ठीक है। तो कोडिंग और डेटा विज्ञान शुरू करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ साझेदारी की है किसने? सीबीएसई ने। अगला है आपका लद्दाख के उपराज्यपाल आर के माथुर ने यून टैब, ये लद्दाख के उपराज्यपाल हैं, ठीक है। जम्मू कश्मीर की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, लद्दाख की बात हो रही है। लद्दाख के उपराज्यपाल कौन है? आर के माथुर। इन्होंने एक यून टैब नाम की एक योजना शुरुआत की है। इसके तहत क्या किया जाएगा? केंद्र शासित प्रदेश के 12,300 छात्रों को टैबलेट वितरित किए जाएंगे। तो ये जो यून टैब है ये टैबलेट वितरण करने के लिए एक योजना है जो कि कहाँ के लिए लॉन्च किया गया है? लद्दाख के लिए, ठीक है। मालदीव के विदेश मंत्री अब्दुल्ला शाहिद बने छिहत्तरवें यूएनजीए के अध्यक्ष। यूएनजीए आप जानते हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली होता है, ठीक है। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन यूएनओ दूसरा होता है, ठीक, यूएनओ दूसरा होता है। ये आपका, ये आपका यूएनजीए है, ठीक है ना, यूएनजीए यूएनओ जो है एक दूसरी संस्था है। ओके, तो यूएनजीए के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो वो बने हैं अब्दुल्ला शाहिद। अगर आपको पता हो कि यूएनओ के अध्यक्ष किसको जो है अभी बनाने के लिए नामित किया गया है दोबारा, तो वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यूएनओ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में, वो आप बताइएगा। यूएनजीए के अध्यक्ष किसको बनाया गया? तो मालदीव के विदेश मंत्री हैं अब्दुल्ला शाहिद। ओके, अगला है आपका असम सरकार ने रायमोना रिजर्व फॉरेस्ट को असम का छठा राष्ट्रीय उद्यान नामित किया। तो असम में जो है अब तक कितने थे? पाँच जो है राष्ट्रीय उद्यान थे। अभी ये जो है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जान लीजिए एग्जाम्स में जरूर आना है इसको। रायमोना रिजर्व फॉरेस्ट को असम का छठवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया है। इसके अलावा जो है इन्होंने सातवां भी राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया है, जो आपको अभी नीचे बताया जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका छठा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? रायमोना रिजर्व फॉरेस्ट, कहाँ पे है? असम में। भारत को तीन M H sixty Romeo multi role helicopter सौंपेगा अमेरिका, ठीक है ना। तो ये जो है अभी जुलाई में सौंपा जा चुका है, ठीक है। तो ये जून की जो है current affairs है, तो उसमें सौंपने की बात की गई थी। तो ये तीन जो है M H sixty Romeo helicopter जो है भारत को सौंपा जा चुका है, किसकी ओर से? अमेरिका की ओर से। ओके, अरुणाचल प्रदेश की वाटर ब्यूरियल, ये एक फिल्म है जो है वाटर ब्यूरियल, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश की। इसको सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है, ठीक है। सड़सठवां फिल्म फेयर पुरस्कार जो 2021 का है, इसमें पर्यावरण ये भी याद रखना कि पर्यावरण संरक्षण पर जो सर्वश्रेष्ठ फिल्म है इसका राष्ट्रीय पुरस्कार किसको मिला है? तो अरुणाचल प्रदेश की फिल्म है वाटर ब्यूरियल। ओके, अगला हम लोग देखेंगे 25, नीति आयोग ने सेंट्रल बैंक और ओवरसीज बैंक के निजीकरण की सिफारिश की। तो नीति आयोग जो है जो है भारत सरकार को नई नई चीज़ें करने के लिए सुझाव देती रहती है। तो इसने जो है बोला है कि सेंट्रल बैंक और इंडियन ओवरसीज़ बैंक, इन दोनों को क्या कर दो, इन दोनों को कर दो प्राइवेट, ठीक है ना। तो इन दोनों बैंकों को प्राइवेट करने का सुझाव दिया गया है नीति आयोग के द्वारा, सेंट्रल बैंक और इंडियन ओवरसीज़ बैंक को द्वारा। लापता व्यक्तियों की पहचान के लिए इंटरपोल ने लॉन्च किया क्या? आई फैमिलिया। तो इंटरपोल क्या होती है, जैसे कि आपके इंडिया में आपकी जो है, जो आपके आसपास होगी police, ठीक है ना, तो ये इंटरपोल जो होता है ये वर्ल्ड लेवल की police होती है। तो इसने जो है क्या लॉन्च किया है, इसने लॉन्च किया है आई फैमिलिया, ठीक है। तो आई फैमिलिया जो है लापता व्यक्तियों की पहचान करने के लिए, और इंटरपोल के अध्यक्ष किम जोंग यांग हैं, ठीक है, किम जोंग यांग हैं, ये दूसरे वाले हैं, कोरिया वाले नहीं है, ठीक है ना। अब देखिए इंटरपोल की स्थापना कब हुई थी, तो 1923 में। मुख्य क्या है इसमें, इंटरनेशनल का जो मुख्यालय है ये आपसे एक आध बार पूछा जा चुका है। तो इंटर इंटरपोल का जो मुख्यालय है वो आपका लियोन फ्रांस में है, ठीक है ना, तो ये आप याद रखना। अगला आपका है आरबीआई ने चंद्रशेखर घोष को तीन साल की अवधि के लिए बंधन बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है। तो चंद्रशेखर घोष क्या होंगे? बंधन बैंक के एमडी और सीईओ। बंधन बैंक जो है किसका बैंक है? तो ये जो है रिलायंस ग्रुप का जो है एक बैंक है, प्राइवेट बैंक है ये रिलायंस का, ठीक है। तो रिलायंस का एक प्राइवेट बैंक है जिसका नाम क्या है? बंधन बैंक। और इसके एमडी और सीईओ के रूप में किसको जो है नियुक्त करने की घोषणा की गई है? तो वो है आपके चंद्रशेखर घोष। ओके, अगला हम लोग देखते हैं। अगला आपका कि हरियाणा के मुख्यमंत्री, इनका नाम जानते हैं आप लोग, मनोहर लाल खट्टर हैं, ठीक है। इन्होंने करनाल जिले में 80 एकड़ भूमि में आक्सी वन, ये आक्सी वन क्या, वन का मतलब एक फॉरेस्ट है, ठीक है ना, ऑक्सी वन एक जंगल है ये, इसको बनाने की घोषणा की है 80 एकड़ ज़मीन में करनाल जिले में, ठीक है ना। और इनके जो है हरियाणा की कुछ अन्य योजनाएँ हैं, ये भी जान लीजिए कि पंचकुला में भी एक ऑक्सीवन का निर्माण किया जाएगा। आप देख रहे हैं करनाल में जो है एक ऑक्सीवन का निर्माण हो रहा है, उसके अलावा पंचकुला में भी एक ऑक्सीवन का निर्माण होगा। और हरियाणा में पंचवटी वृक्षारोपण का भी जो है एक योजना चलाई जा रही है। उसके अलावा प्राण वायु देवता पेंशन योजना भी कहाँ की है? तो प्राण वायु देवता पेंशन योजना भी हरियाणा की है, ठीक है ना। तो ये सभी जो है हरियाणा की योजनाएँ हैं, मैंने एक ही जगह पे यहाँ पे लिखी हैं, तो इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। अगले आपका ट्वेंटी नाइन, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, ठीक, अभी आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, नहीं नहीं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के संयुक्त ने संयुक्त राष्ट्र प्रमुख के रूप में, यानी कि आपको यूएनओ का प्रमुख मैंने भी पूछा था आपसे, तो उसमें जो है कौन है ये, वर्तमान में भी अभी एंटोनियो गुटेरेस ही हैं और इन्हें जो है दूसरे काल कार्यकाल के लिए भी नामित किया गया है, यानी कि इसके बाद भी इन्हीं को जो है इनका कार्यकाल बढ़ाने की जो है सिफारिश की गई है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के द्वारा, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अभी जो है एंटोनियो गुटेरेस हैं और आगे भी यही रहेंगे अभी के लिए। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में पहले स्थान पर मध्य प्रदेश है, दूसरे स्थान पर उड़ीसा और तीसरे स्थान पर हिमाचल। तो एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक जो लॉन्च किया गया है, जो जारी किया गया है, इसमें जो है एनीमिया मुक्त में सबसे पहले स्थान पे कौन है? तो वो है आप मध्य प्रदेश, ठीक है। केंद्र सरकार ने अनूप चंद्र पांडे को नया चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया है। तो चुनाव आयुक्त होता है, ठीक है ना, ये चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त नहीं है, ये चुनाव आयुक्त हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त के अलावा भी जो है चुनाव आयुक्त होते हैं। तो अभी जो नए चुनाव आयुक्त बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं अनूप चंद्र पांडे को, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो मुख्य चुनाव आयुक्त अभी सुशील चंद्रा को बनाया गया है। इसके पहले कौन थे अगर आपको पता हो तो वो आप बताइएगा कमेंट करके, ठीक है ना। तो इसके पहले कौन थे? सुशील चंद्रा के पहले जो है कौन थे मुख्य चुनाव आयुक्त? और चुनाव आयोग का गठन कब हुआ था आप सब जानते हैं, 25 जनवरी 1950 को हुआ था। और वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त आप जरूर याद रखिएगा सुशील चंद्रा, और नए चुनाव आयुक्त बनाया गया है अनूप चंद्र पांडे को।
The Times 50 most desirable human women में 2020 के लिए इसमें टॉप पर कौन है? तो वो है रिया चक्रवर्ती। रिया चक्रवर्ती जिनका नाम जो है सुशांत सिंह राजपूत के साथ जो है जुड़ा था, इनको ड्रग्स के लिए सीबीआई ने अरेस्ट भी किया था, ठीक है, इनसे पूछताछ की थी। तो इनको जो है द टाइम्स ने 50 मोस्ट डिजायरेबल वुमेन की जो है लिस्ट में शामिल किया है और इसमें भी शामिल क्या किया है, इसमें इन्होंने टॉप किया है, ठीक है, ये पहले नंबर पे हैं 50 डिजायरेबल वुमेन में। एल साल्वाडोर एक देश का नाम है, इसने बिटकॉइन को लीगल टेंडर का दर्जा देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया। यानी कि अब बिटकॉइन का, जैसे कि भारत सरकार ने बिटकॉइन को यहाँ पे बैन कर रखा है, उसको लीगल टेंडर यानी कि जैसे कि आपका पाँच सौ हज़ार का, पाँच सौ दो हज़ार का नोट है, इस तरह से ये ये क्या है, ये लीगल टेंडर है, ये आपके देश में चलते हैं, लेकिन बिटकॉइन आपके देश में नहीं चलेगा, ठीक है। लेकिन एल साल्वाडोर ने, इस देश ने इसको जो है वहाँ का लीगल टेंडर घोषित किया है। तो एल साल्वाडोर जो है बिटकॉइन को लीगल लीगल टेंडर का दर्जा देने वाला दुनिया का पहला देश है, याद रखिएगा। अगला देखिए, असम सरकार ने अभी आपने देखा था कि रायमोना को जो है छठवां बनाया था, अब ये आपका देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का सातवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया है, ठीक है। तो अब सातवां राष्ट्रीय उद्यान कौन हो जाएगा? देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान, ठीक। पहले ये क्या था, वन्यजीव अभ्यारण्य था, अब हो जाएगा ये राष्ट्रीय उद्यान। तो राज्य का सातवां राष्ट्रीय उद्यान बन जाएगा ये देहिंग पटकाई, ठीक है। छठवां कौन था? छठवां था आपका रायमोना, ओके। देश में दूसरे सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या अब कहाँ पे हो जाएगी? असम में। तो सात जो है हो जाएंगे असम में राष्ट्रीय उद्यान। तो दूसरे नंबर पे आ जाएगा। पहले पे कौन है? तो पहले पे मध्य प्रदेश और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, ये दोनों किस पे हैं? ये दोनों पहले नंबर पे हैं और दोनों में जो है नौ नौ राष्ट्रीय उद्यान हैं, ठीक। यानी कि मध्य प्रदेश में भी नौ राष्ट्रीय उद्यान है और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भी नौ राष्ट्रीय उद्यान है। इसके अलावा जो है दूसरे नंबर पे कौन है? असम है, जिसमें सात राष्ट्रीय उद्यान हो गए हैं। अभी आपसे पूछा गया था फेस इस Facebook की जो है शिकायत अधिकारी किसको नियुक्त किया गया, ठीक है। मैंने इसको इसलिए पूछा था क्योंकि मैं इसको जो है छः महीने की जो 200 current affairs थी उसमें मैं इसको पढ़ा चुका था, इसीलिए मैंने आपसे पूछा, मैं क्योंकि आप देखे होंगे वो वीडियो और आपको जो है उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में बताया गया है 200 वीडियो के। अगर आपने अभी तक नहीं देखा हो तो उसको जाके आप ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है ना। अब ये आपका जो है Facebook ने स्फूर्ति प्रिया को शिकायत अधिकारी नियुक्त किया। इसके अलावा व्हाट्सएप का भी आपको बताया गया कि परेश बी लाल को अपना शिकायत अधिकारी नियुक्त किया गया है, तो मैंने यहाँ पे फिर से डाल दिया ताकि आपको रिवाइज हो जाए, ठीक। तो व्हाट्सएप ने परेश बी लाल को अपना शिकायत अधिकारी नियुक्त किया और Facebook ने स्फूर्ति प्रिया को, ठीक। अगला है आपका एलआईसी के अध्यक्ष एम आर कुमार के कार्यकाल को मार्च 2020 तक, मार्च 2022 तक बढ़ाया गया है, ठीक है। तो अभी आपसे पूछा जाएगा कि एलआईसी के अध्यक्ष कौन है, तो आप याद याद रखिएगा इनका नाम एम आर कुमार हैं, एलआईसी के वर्तमान अध्यक्ष, ओके।
आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में, ये गवर्नर नहीं है, डिप्टी गवर्नर है, ठीक है ना। डिप्टी गवर्नर के रूप में महेश कुमार जैन के कार्यकाल को भी बढ़ा दिया गया। और वर्तमान में जो है कौन-कौन डिप्टी गवर्नर हैं ये भी ध्यान रखिए। पहले तो एक तो है आपके महेश कुमार जैन, उसके अलावा माइकल पात्रा, एम राजेश्वर राव और रवि शंकर, ठीक है। तो ये सभी जो है आरबीआई के अन्य तीन डिप्टी गवर्नर हैं, यानी कि एक आपका गवर्नर है, इसके अलावा आपके चार क्या हैं, डिप्टी गवर्नर हैं। तीन ये हो गए, एक ही महेश, महेश कुमार जैन, ठीक है। और आप ये बताइएगा कमेंट में, आपको सबको पता होगा तो कमेंट कर दीजिएगा कि आरबीआई के कौन से नंबर के गवर्नर हैं जो वर्तमान में हैं, कौन, शक्तिकांत दास। उनका नंबर आपको बताना है किस नंबर के गवर्नर हैं, कभी-कभी आपसे exam में नंबर पूछ लेता है। ओके, अब हम अगला देखते हैं आपका क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022। ये क्यूएस जो है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में आईआईटी बॉम्बे को क्या है, एक सौ, विश्व में तो एक सौ सतहत्तरवां रैंक दिया गया है, लेकिन इसको जो है भारत का सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय के रूप में स्थान दिया गया है, ठीक है। तो भारत का सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय कौन है क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग के अनुसार, तो वो है आपका, अ, आईआईटी बॉम्बे, ठीक है। और विश्व में इसकी रैंक 177 है। इसके बाद आईआईटी दिल्ली 185 रैंक है जिसकी, और इसके और अलावा आईआईएससी बेंगलोर का स्थान है, ठीक है। तो पहले नंबर पे जो है क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में कौन सा यूनिवर्सिटी है, तो वो है आपके आईआईटी बॉम्बे। सुनील छेत्री ने अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी को पीछे छोड़ते हुए 74 स्ट्राइक के साथ दूसरे सबसे अधिक सक्रिय अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए। तो सुनील छेत्री आपके भारत के, हाँ कि, अ, उसके, उम, क्या कहते हैं कि फुटबॉल टीम के कप-, कप्तान है, ठीक है ना। तो ये जो है अभी हाल ही में सबसे अ, दूसरे नंबर के जो है सबसे अधिक गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। कौन? सुनील छेत्री। किसको पीछे किया है? लियोनेल मेसी को, ठीक। आईसीसी ने क्रिस ब्रॉड को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल का रेफरी बनाया है। तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप किसने जीता है ये आप लोग जानते ही होंगे अब तक, ठीक है। क्रिकेट की जो है बहुत इंपॉर्टेंट news है, तो इसको आप बताइएगा कि वर्ल्ड टेस्ट रैंकिंग किस देश ने जीता है और किसको हराया है। और इसका जो रेफरी बनाया गया था वो बनाया गया था क्रिस ब्रॉड को, ओके। कोविड नाइन्टीन ने अनाथों के लिए असम के सीएम, इनका नाम जानते हैं आप लोग, हिमंत बिस्वा शर्मा, इन्होंने मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना शुरू की है। तो हर जो है अधिकतर सभी राज्यों में ये एक योजना स्टार्ट की जा रही है, क्योंकि जो कोविड नाइन्टीन से बच्चे अनाथ हुए हैं उनके लिए, ठीक है। तो असम की जो योजना है वो है आपकी मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना, ओके। ग्लोबल लिवेबिलिटी जीवित रहने योग्यता इंडेक्स, इसमें ऑकलैंड को जो है पहला स्थान दिया गया है। तो ग्लोबल लिवी-, लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 जो जारी किया, यानी कि जीवित रहने योग्य जो शहर है उसकी सूची में सबसे पहले स्थान पे है ऑकलैंड, ये न्यूजीलैंड का शहर है, ठीक है। तो इसको जो है मिला है पहला स्थान। अगला आप याद रखेंगे यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल, तो ये आप याद रखना कि यूनाइटेड किंगडम का है कि ब्रिटेन, ब्रिटेन का वहाँ पे Asian film festival, UK Asian film festival में भारत की तिलोत्तमा सोम, ठीक है, अभिनेत्री हैं, इन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता है। तिलोत्तमा सोम की फिल्म थी क्या, राहगीर द वेयरफेयर्स, इसमें इनकी भूमिका के लिए इन्होंने ये पुरस्कार जीता है, तिलोत्तमा सोम, ठीक, नाम याद रखना। और इस फिल्म के निर्देशक थे गौतम घोष, जिन्हें जो है सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार दिया गया है। तो राहगीर मूवी के लिए तिलोत्तमा सोम को जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार कहाँ पे दिया गया, यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में। और इसी के डायरेक्टर गौतम घोष, घोष को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक भी चुना गया है। ओके, गुजरात सहकारी दुग्ध विपणन संघ अमूल के प्रबंध निदेशक, तो अमूल के प्रबंध निदेशक कौन है ये भी या-, याद रखिएगा, आर एस सोढ़ी, ठीक है। तो अमूल के प्रबंध निदेशक हैं आर एस सोढ़ी, इनको एशिया पैसिफिक उत्पादकता चैंपियन पुरस्कार दिया गया। तो एशिया पैसिफिक उत्पादकता चैंपियन पुरस्कार दिया गया आर एस सोढ़ी के, जो कि अमूल के प्रबंध निदेशक हैं। और आर एस सोढ़ी को अंतर्राष्ट्रीय डेयरी संघ का सदस्य भी चुना गया है। तो जो आर एस सोढ़ी हैं, जो अमूल के एम डी हैं, इनको अंतर्राष्ट्रीय जो डेयरी संघ है उसका जो है सदस्य भी चुना गया है, ठीक है, अध्यक्ष नहीं है, सदस्य हैं उसके। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता पूर्व बॉक्सर बॉक्सिंग स्टार डिंको सिंह का निधन हो गया। तो ये जो है नॉर्थ ईस्ट से थे डिंको सिंह, और ये बॉक्सिंग से संबंधित थे, और ये जो है एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक भी इन्होंने जीता था। हाल ही में इनका निधन हो गया बयालीस वर्ष की उम्र में, ठीक है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने जो है एक सर्वेक्षण जो है हुआ था, ए I S H E करके है, All India Survey on Higher Education, ठीक है। तो ये उच्च शिक्षा पर जो है सर्वेक्षण किया गया था। इसमें रिपोर्ट आई थी जिसमें आपको ये एक दो पॉइंट याद रखने हैं कि छात्रों के नामांकन में कुल ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि हुई, और जो है उच्च शिक्षा में जो महिला नामांकन है उसमें अट्ठारह दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि हो गई, ठीक है। तो यानी कि कुल छात्रों के नामांकन में ग्यारह दशमलव चार की वृद्धि, और अगर केवल महिला का जो है नामांकन आप देखोगे तो उसमें अट्ठारह दशमलव दो प्रतिशत की वृद्धि हुई है, ठीक है, किसमें, हायर एजुकेशन में, उच्च शिक्षा में। और उच्च शिक्षा में सात छात्र और शिक्षक का अनुपात कितना है, तो वो है छब्बीस, ठीक है। तो exam जो है टीचिंग के exam देने वाले, इसको ज़रूर याद रखेंगे ये वाले पॉइंट्स को। उच्च शिक्षा में सात छात्र और शिक्षक का अनुपात कितना है, तो ये है छब्बीस का, ठीक है ना। अब देखिए हम लोग, ये छब्बीस का मतलब है कि छब्बीस छात्रों पे एक शिक्षक। ओलंपिक खेलों में मैराथन पूरी करने वाले स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन सूरत सिंह माथुर का निधन हो गया। तो ओलंपिक खेलों में मैराथन इन्होंने पूरा किया था, ये स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन थे, इसलिए आप लोग इनका नाम ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन थे सूरत सिंह माथुर, हाल ही में इनका डेथ हो गया है। फोर्ब्स के द्वारा दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बैंक का खिताब किसने जीता है, तो दुनिया का सर्वश्रेष्ठ बैंक किसको बताया गया है, तो वो बताया गया है डीबीएस बैंक को, ठीक है। तो डीबीएस बैंक को फोर्ब्स के द्वारा दुनिया का सर्वश्रेष्ठ बैंक जो है घोषित किया गया है। रेबेका ग्रीनस्पैन।
रेबेका ग्रीनस्पैन, ये नाम इंपॉर्टेंट है, ज़रूर याद रखिएगा। व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी कि अंकटाड इसको शार्ट में बोलते हैं, ठीक है ना। तो अंकटाड की महासचिव के रूप में नियुक्त होने वाली ये प्रथम महिला है। तो प्रथम महिला है इसलिए आप इनका नाम जरूर याद रखिएगा, रेबेका ग्रीन्स ग्रीनस्पैन इनका नाम है, ठीक है। अंकटाड की प्रथम जो है महासचिव हैं ये, प्रथम महिला महासचिव। आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार भारत का विदेशी मुद्रा भंडार पहली बार 600 बिलियन डॉलर का आंकड़ा पार कर गया। तो भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है, ठीक है, फॉरेक्स रिजर्व है जो, वो पहली बार किसके पार चला गया? तो 600 बिलियन डॉलर के पार चला गया, ठीक है। किसने बताया है? तो ये बताया है आरबीआई ने। आईआईटी रुड़की के प्रोफेसर हैं गोविंद गणपुले ने विस्फोटक रोधी हेलमेट के लिए जीता एनएसजी पुरस्कार। तो ये देखिए आईआईटी रुड़की के एक प्रोफेसर थे जिनका नाम है गोविंद गणपुले, इन्होंने क्या बनाया है? एक बनाया है विस्फोटक प्रतिरोधी हेलमेट, ठीक है, यानी कि जो है उस, उसको विस्फोट होने पर भी वो हेलमेट जो है टूटेगा नहीं, ठीक है। तो विस्फोटक प्रतिरोधी हेलमेट बनाया है, इसके लिए इन्होंने एनएसजी पुरस्कार जीता है। कोर्सेरा की ग्लोबल स्किल रिपोर्ट में भारत किस नंबर पे है? तो सड़सठवें नंबर पे है। तो याद रखना कि ये कौन सी रिपोर्ट है? ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट है, ठीक है। स्किल मतलब आपका जो है क्या होता है कि कोई भी काम करने की जो है आप में कितनी अच्छी कला है, ठीक है। तो वो उसकी जो है ग्लोबल स्किल रिपोर्ट है जिसमें भारत जो है किस नंबर पे है? तो सड़सठवें नंबर पे है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी 2030 में शुक्र ग्रह के लिए एनविजन मिशन लॉन्च करेगी। तो याद रखना ये एनविजन मिशन किसके लिए है, किसका है? तो ये है यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का। और किस ग्रह के लिए है? तो शुक्र ग्रह के लिए। लॉन्च कब होगा? 2030 में, ठीक है। और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का मुख्यालय कहाँ है पे? ये है आपके पेरिस फ्रांस में। और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 30 मई 1975 को, कहाँ पे? यूरोप में। ओके, तो एनविजन मिशन किससे संबंधित है? शुक्र ग्रह से, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का 2030 में भेजा जाएगा। फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट आप जब आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये टूर्नामेंट आपको हमेशा पूछे जाते हैं। एक नाम तो आप जरूर याद रखिएगा, नोवाक जोकोविक, ये पुरुष एकल में इन्होंने जो है अभी हाल ही में विम्बलडन भी जीता है, ठीक है। विम्बलडन जो जुलाई में होता है उसको भी जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन भी इन्होंने जीता है, फ्रेंच ओपन भी इन्होंने ही जीता है। कौन है ये? ये है नोवाक जोकोविक, ठीक है। तो फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट के विजेता हैं। महिला में जो है आप याद रखना, क्योंकि महिला में जो है सब में अलग अलग लोगों ने जीता है, जैसे कि आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन में जीता था नाओमी ओसाका ने, ये आपका फ्रेंच ओपन है। फ्रेंच ओपन में किसने जीता? फ्रेंच ओपन में जीता बारबरा क्रेसिकोवा, ये चेक गणराज्य की हैं। और विम्बलडन में जीता है एस्ले बार्टी ने, जो कि कहाँ की है? ऑस्ट्रेलिया की। ओके, तो ये आपका फ्रेंच ओपन हो गया, इसको याद रखिएगा। अगला हम लोग देखते हैं, अगला है आपका नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, ये आपके अमर्त्य सेन है। आप और आपको आप जानते हैं कि अमर्त्य सेन को किसमें मिला था? अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। इन्होंने अपना संस्मरण लिखा है जिसका नाम रखा है होम इन द वर्ल्ड. तो होम इन द वर्ल्ड अगर आपसे पूछी जाएगी किसकी पुस्तक है तो वो है आपकी अमर्त्य सेन की, current का है, तो आप याद रखिएगा इसको, ठीक है। बांदीपोरा जम्मू कश्मीर के ज़िले का एक गांव है जिसका नाम है वेयान, ठीक है। तो वेयान जो है ये देश का ऐसा पहला गांव बन गया है जहां पर 18 साल के ऊपर जो पूरी आबादी है उसको टीका लगाया जा चुका है, ठीक है। तो बांदीपुरा, बांदीपोरा जम्मू कश्मीर का है ये एक वेयान गांव और ये देश का ऐसा गांव है जहां की 18 साल के ऊपर की आबादी को टीका लगाया जा चुका है, ठीक। तो वेयान नाम याद रखना आप लोग, जम्मू कश्मीर का गाँव है। नफ्ताली बेनेट अभी आपसे पूछा गया था ऊपर, ठीक है। तो कौन है इसके राष्ट्र प्रधानमंत्री? तो ये हैं आपके इजराइल के नए प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है नफ्ताली बेनेट। अब आप लोग ये बताइए, ठीक है, वहाँ पे तो मैंने प्रधानमंत्री का नाम पूछा था, अब यहाँ पे आप लोग अगर आप लोग बताना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे राष्ट्रपति का नाम बताइए कि इजराइल के राष्ट्रपति कौन है जिसको अभी आपको ऊपर बताया गया था, ओके। अगला है आपका कि सैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन। तो जी सेवन शिखर सम्मेलन जो है ये कहाँ पे हुआ है? ये हुआ है यूनाइटेड किंगडम के कार्नवाल में, ठीक है। तो यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन इंग्लैंड के कार्नवाल में आयोजित किया गया है जी सेवन शिखर सम्मेलन। और इस सम्मेलन का विषय क्या था? तो बिल्डिंग बैक बेटर, ठीक। तो जी सेवन से संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो याद रखना इसका विषय बिल्डिंग बैक बेटर। और इसमें जो है नरेंद्र मोदी को भी जो है इस इन्होंने वर्चुअली भाग लिया था, ठीक है। इनको भी आमंत्रित किया गया था, तो इन्होंने वर्चुअली इसमें भाग लिया था। और इसमें जो है वन अर्थ वन हेल्थ की बात की, तो ये वाला चीज़ आप जरूर याद रखना कि वन अर्थ वन हेल्थ की बात प्रधानमंत्री ने जो है किस समिट में की, तो वो की थी जी सेवन शिखर सम्मेलन में, ठीक है ना। तो ये वाला जरूर याद रखिएगा आप लोग, वन अर्थ वन हेल्थ, ठीक। अगला आपका कि भारतीय मूल की महिला पत्रकार हैं जिनका नाम है मेघा राजगोपालन। इनको जो है हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार प्रदान किया गया है। और ये पुरस्कार इन्हें क्यों दिया गया? क्योंकि इन्होंने चीन के डिटेंशन कैंपों की सच्चाई दुनिया के सामने लाई थी, ठीक है। तो डिटेंशन कैंप आप उइगर मुसलमानों का जो है मुद्दा होता है चीन में, आप जानते ही हैं, तो उससे जो है संबंधित जो है इन्होंने सच्चाई दुनिया के सामने लाई थी। तो मेघा राजगोपालन है, ये भारतीय मूल की हैं, ठीक है, अमेरिका की हैं, भारत में पैदा हुई थी बस। तो मेघा राजगोपालन को पुलित्जर पुरस्कार प्रदान किया गया है इस साल का, ओके। आईसीसी ने भारत के वीनू मांकड़ सहित 10 आइकॉनों को अपने शानदार हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। तो आप याद रखना वीनू मांकड़ ये भारत के हैं, इसलिए इनका नाम याद रखिए। तो ये जो है आईसीसी ने अपने हॉल ऑफ फेम में हाल ही में किसको शामिल किया गया है, किया है तो वो किया है वीनू मांकड़ को।
पूर्व भारतीय बल्लेबाज जिनका नाम है सुरेश रैना, तो सुरेश रैना की आत्मकथा आई है, ठीक है। सुरेश रैना की पुस्तक जो है आपसे पूछ ली जाएगी कौन सी इनकी पुस्तक का नाम है, तो इनकी पुस्तक का नाम है बिलीव, बिलीव। उसके बाद ये जो है इनका कोट है what life and cricket taught me, ठीक है। तो बिलीव आप याद रखना, बिलीव किसकी जो है आत्मकथा है, तो वो है आपके सुरेश रैना की। कैथरीन ब्राइस और मुशफिकुर रहीम को मई के लिए ICC player of the month चुना गया। तो आईसीसी प्लेयर ऑफ मंथ अब हर महीने दिया जाने लगा है, तो ये आपको हर महीने याद करने की जरूरत नहीं है। पहला आप याद रखना किसको दिया गया था, तो वो दिया गया था ऋषभ पंत को, ठीक है। ये अगला है आपका पूर्व भारतीय वॉलीबॉल कप्तान, तो ये भारतीय वॉलीबॉल कप्तान थी, इनका नाम था निर्मल मिल्खा सिंह, ठीक है। ये जो आपके जो रनिंग स्टार थे आपके मिल्खा सिंह, उनकी पत्नी थी, इनका नाम था निर्मल मिल्खा सिंह, इनका भी हो गया निधन, ठीक है। जो स्प्रिंट लीजेंड मिल्खा सिंह यानी कि जो फ्लाइंग सिख इनको नाम से कहा जाता है, उनकी पत्नी थी, इनका नाम क्या था, निर्मल मिल्खा सिंह, और ये भारतीय वॉलीबॉल की कप्तान भी रह चुकी हैं, ठीक है। संजय यादव को इलाहाबाद हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश किसको बनाया गया है, तो वो बनाया गया है संजय यादव को। अगला आपका, नाटो नेताओं ने चीन को वैश्विक सुरक्षा चुनौती घोषित किया। तो नाटो देश में जो जो देश, नाटो सम्मेलन में जितने देश शामिल है, उन्होंने उसने जो है चीन को विश्व के लिए एक सुरक्षा, विश्व की सुरक्षा के लिए एक चुनौती घोषित किया है, ठीक है। चीन जो है आप सब जानते रहते हैं कि कुछ ना कुछ करता रहता है उल्टा पुल्टा, तो इसको वैश्विक सुरक्षा चुनौती घोषित किया है किसने, नाटो ने, ठीक है। 2021 के नाटो शिखर सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया गया, तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में आयोजित किया गया है, और ब्रुसेल्स बेल्जियम में ही नाटो का मुख्यालय भी है। रज महोत्सव आप याद रखना, रज महोत्सव का, रज पर्व या रज महोत्सव इसको बोला जाता है, ये कहाँ पे मनाया जाता है, बस ये आप जान लीजिए, ये मनाया जाता है उड़ीसा में, ठीक है ना। तो रज महोत्सव या रज पर्व कहाँ पे मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है उड़ीसा में, ओके। अगला आपका है कि चैरिटी एंड फाउंडेशन द्वारा वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत को 114 देशों में से किस स्थान पर रखा गया है, तो 14वें स्थान पे। तो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत किस स्थान पे है, तो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत जो है 14वें स्थान पर है, ओके। आईआईटी रोपड़ ने जीवन वायु नामक एक उपकरण विकसित किया है, और यह जो है क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह बिना बिजली के भी काम करती है, और जीवन वायु 60 लीटर प्रति मिनट तक उच्च प्रवाह ऑक्सीजन पहुंचा सकता है। तो जीवन वायु क्या है, तो जीवन वायु एक उपकरण है जो कि बिना बिजली के भी काम करता है, और ये जो है 60 लीटर प्रति मिनट उच्च प्रवाह से ऑक्सीजन पहुंचा सकता है। किसने बनाया, आईआईटी रोपड़। रोपड़ कहाँ पे, आप सब जानते हैं कहाँ पे, पंजाब में, ओके। अगला आपका देखिए, भारतीय पहलवान विनेश फोगाट ने पोलैंड ओपन में तिरपन किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। तो पोलैंड ओपन में जो है तिरपन किलोग्राम जो है वर्ग में स्वर्ण पदक किसने जीता है, तो वो जीता है विनेश फोगाट ने, ठीक है।
अगला आपका, केंद्र सरकार ने मेडिकल ऑक्सीजन के उत्पादन के लिए भारत के लिए प्रोजेक्ट O2 पहल की शुरुआत की है। तो मेडिकल उत्पा-, ऑक्सीजन उत्पाद को बढ़ाने के लिए, ऑक्सीजन के उत्पादन को बढ़ाने के लिए जो है भारत के लिए प्रोजेक्ट O2 पहल की शुरुआत किसने की है? तो ये की है केंद्र सरकार ने। तो केंद्र सरकार ने की है, इसलिए आप याद रखना कि प्रोजेक्ट O2 जो है ये केंद्र सरकार ने स्टार्ट किया है। माइक्रोसॉफ्ट कार्प ने मुख्य कार्यकारी अधिकारी सत्या नडेला को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। तो सत्या नडेला अब तक क्या थे? अब तक थे आपके सीईओ, ठीक है। अब क्या बन गए हैं? अब सीईओ के जो है स्थान पे अब ये हो गए हैं चेयरमैन। तो माइक्रोसॉफ्ट का मुख्यालय कहाँ पे है? तो ये है रेडमंड, वाशिंगटन, संयुक्त राज्य अमेरिका में, ठीक है। तो सत्या नडेला वर्तमान में चेयरमैन बन गए हैं माइक्रोसॉफ्ट के। आईआईटी बॉम्बे ने 2021 ब्रिक्स नेटवर्क विश्वविद्यालय सम्मेलन की मेजबानी की। तो ये भी जो है आपके भारत का ही है, ठीक। तो 2021 के ब्रिक्स नेटवर्क विश्वविद्यालय सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? तो आईआईटी बॉम्बे ने, ठीक। 2021 में ब्रिक्स का जितना भी सम्मेलन होगा उसकी मेजबानी कौन करेगा? भारत ही करेगा। 2021 में तेरहवें ब्रिक्स सम्मेलन, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की जो है भारत की अध्यक्षता में आयोजित किया जा रहा है, ठीक। तो ये देखिए यहाँ पे लिखा भी गया है, भारत की अध्यक्षता में ही जो है 2021 का तेरहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है। तो इसमें कोई भी चीज़ का जो है आयोजन किया जाएगा तो उसका अध्यक्षता भारत ही करेगा। संस्कृत शास्त्रों और वेदों को, वेदों के ज्ञान को पुनर्जीवित करने के लिए राजस्थान सरकार जल्दी ही वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड का गठन करेगी। तो वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड का गठन कौन कर रहा है? तो वो कर रहा है राजस्थान सरकार, ठीक है। Institute for economics and peace Sydney का ये जो है संस्था है, तो इसके द्वारा जो है वैश्विक शांति सूचकांक ग्लोबल पीस इंडेक्स घोषित किया जाता है institute for economics and peace के द्वारा। तो इसमें भारत की रैंक क्या है वैश्विक शांति सूचकांक में? तो इसमें भारत है 135वें स्थान पे, आइसलैंड इसमें प्रथम स्थान पे है और अफगानिस्तान सबसे last में है, ठीक है। तो institute for economics and peace में जो है भारत की रैंक क्या है? आ, नहीं नहीं नहीं, वैश्विक शांति सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? तो वो है 135, ठीक है। तो ये याद रखना। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह कहाँ से लॉन्च करेगी? तो ये लॉन्च करेगी न्यूजीलैंड से, ठीक है। तो न्यूजीलैंड से लॉन्च करेगी दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह कौन? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। इसके अलावा जापान की अंतरिक्ष एजेंसी भी 2023 में लॉन्च करेगी एक लकड़ी का उपग्रह, ओके। दिल्ली सरकार ने क्या शुरू किया? जहां वोट वहां टीकाकरण अभियान, यानी कि आपने जहां पे वोट दिया था वहीं पे आप जो है अपना टीकाकरण करा लीजिए वैक्सीन का, ओके। ये आपके दिल्ली में स्टार्ट किया गया है।
अगला आप लोग याद रखेंगे विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक, इसको जो है इंग्लिश में बोला जाता है वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, ठीक है। ये 2021 का है, उसमें भारत को तिरालीसवें स्थान पर रखा गया है, ठीक है। तो विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक जारी कौन करता है? तो ये जारी करता है इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट डेवलपमेंट, प्रबंधन विकास संस्थान, और इसमें भारत की रैंक क्या है? 43। और विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में स्विट्जरलैंड पहले स्थान पे है। ओके, राजस्थान के पर्यावरण संगठन जिसका नाम है फैमिलियल फॉरेस्ट्री, इसने जो है संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन टू कॉम्बैट डिजर्टिफिकेशन का लैंड for लाइफ अवार्ड जीता है। तो लैंड for लाइफ अवार्ड किसने जीता है? तो ये जीता है फैमिलियल फॉरेस्ट्री। कहाँ की संस्था है? पर्यावरण संगठन है, कहाँ की? राजस्थान की। ओके, तो याद रखना लैंड for लाइफ अवार्ड किसको मिला है? फैमिलियल फॉरेस्ट्री को। ओके, अगला हम लोग देखते हैं भारत के महान धावक जिनका नाम है मिल्खा सिंह, इनका इक्यानवे वर्ष की आयु में हो गया है निधन। तो मिल्खा सिंह की पत्नी का भी अभी आपको ऊपर बताया गया था कि वो वॉलीबॉल की जो है कप्तान थी, उनका भी निधन हो गया था। तो अभी जो है उसके बाद जो है मिल्खा सिंह का भी निधन हो गया है और इन्होंने एशियाई खेलों में जो है चार स्वर्ण पदक जीते थे, ठीक। तो मिल्खा सिंह ने एशियाई खेलों में क्या जीते थे? चार स्वर्ण पदक। The race to my life ये किसकी पुस्तक थी? तो ये मिल्खा सिंह की आत्मकथा थी, ठीक है। तो the race to my life किसकी पुस्तक थी? तो ये थी आपकी मिल्खा सिंह की पुस्तक। ओके, अगला देखिए आप लोग, इब्राहिम रईसी ने 2021 का ईरानी राष्ट्रपति चुनाव जीता। तो इब्राहिम रईसी जो है ईरान के राष्ट्रपति चुने गए हैं, ये आप याद रखना इब्राहिम रईसी का नाम। रईसी अपने चार साल के कार्यकाल के लिए अगस्त 2021 में किसका जो है स्थान लेंगे? हसन रूहानी का। तो ये 2000 अगस्त से जो है ये राष्ट्रपति के पद पर आ जाएंगे इब्राहिम रईसी। इसके पहले कौन थे? तो ये हैं आपके हसन रूहानी, ठीक है। ईरान की राजधानी क्या है? तो ईरान की राजधानी है तेहरान। और वहाँ की मुद्रा क्या है ईरान की? तो ईरान की मुद्रा का नाम जरूर याद रखिएगा, ये जो है अभी बदला गया था तो इसको बार बार पूछता है, टोमान है ईरान की मुद्रा का नाम। ओके, अगला हम लोग देखते हैं 81 centre for science and environment द्वारा जारी ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स। तो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में ये भारत के लिए ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स है, ठीक है। तो भारत के लिए ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स जो है इसमें बेंगलुरु को जो है भारत का सबसे रहने योग्य शहर जो है घोषित किया गया है। तो सबसे जो है रहने योग्य शहर भारत का कौन है? तो वो है बेंगलुरु, ठीक है। Ease of living ease of living index 2020 में। स्विस बैंकों में जो धन जमा है, आप जानते हैं कि स्विस बैंकों में काला धन जमा किया जाता है, ठीक है। तो उसमें जमा धन के मामले में भारत जो है किस नंबर पे है? इक्यावनवें नंबर पे है, ठीक है। तो इक्यावनवें नंबर पे है भारत। और इसमें जो है सबसे भारत से जो है 2.55 बिलियन स्विस फ्रैंक यानी कि लगभग 20,706 करोड़ रुपए स्विस बैंकों में जमा है भारत के, ठीक है। यूके जो है इसमें प्रथम स्थान पे है और यूएसए दूसरी द्वितीय स्थान पे है वहाँ पे अपने स्विस बैंकों में धन जमा करने के मामलों में।
अगला आपका है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क द्वारा जारी सतत विकास रिपोर्ट। तो सतत विकास रिपोर्ट आपकी जो है जारी की जाती है हमेशा, आप इसको सतत विकास रिपोर्ट इंपॉर्टेंट होता है, आप जरूर याद रखिएगा। सतत विकास रिपोर्ट 2021 जो है इसमें भारत का कौन सा स्थान है? तो 120वां स्थान है। तो सतत विकास रिपोर्ट हमेशा पूछी जाती है, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट, तो इसे आप जरूर याद रखिएगा। भारत का स्थान क्या है? 120 है, ठीक है। बोत्सवाना में मिला दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा। तो दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा जो है कहाँ पे मिला है? तो वो मिला है बोत्सवाना में। बोत्सवाना जो है एक जो है दक्षिण अफ्रीका का, मतलब कि अफ्रीका जो है महाद्वीप में एक देश है बोत्सवाना, वहाँ पे दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा मिला है। और अब तक बरामद किया गया जो सबसे बड़ा हीरा है वो 1905 में बरामद किया गया था, जो सबसे बड़ा हीरा है वो वो दक्षिण अफ्रीका में 3106 कैरेट के कालीनन पत्थर था, ठीक है। लेकिन ये जो बोत्सवाना में अभी अभी मिला है ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा है। ओके, अगला आपका है कि UN conference on trade and development, तो ये आपका अंकटाड है, ठीक है। अभी आपको बताया गया था रेबेका ग्रीनस्पैन जो हैं, ये देखिए यहाँ पे लिखा भी है रेबेका ग्रीनस्पैन इसकी इसकी पहली महिला अध्यक्ष भी बनाई गई हैं, ठीक है। इसने जो है विश्व निवेश रिपोर्ट जारी की है, तो विश्व निवेश रिपोर्ट जारी की है, इसमें भारत 2020 में दुनिया में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का पांचवां सबसे बड़ा प्राप्त करता है, यानी कि पांचवें नंबर पे भारत भार, भारत है जिसको जो है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश मिला है, ठीक है। और सबसे बड़ा देश जो पहला स्थान पे कौन सा देश है जिसको सबसे ज़्यादा एफडीआई मिला है वो है अमेरिका, ठीक। अंकटैड की स्थापना कब हुई थी? तो 1964 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय जिनेवा में है और इसकी अध्यक्ष अभी अभी बनाई गई है नई नई, तो इनका नाम याद रखिएगा रेबेका ग्रीनस्पैन, ठीक। अगला देखिए हम लोग, अगला आपका कि 21 जून 2020, इक्कीस जून 2021 को सातवें अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया? तो ये एक लॉन्च है माई योगा मोबाइल ऐप, ठीक है। तो माई योगा नाम का मोबाइल ऐप जो है लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर। भारत के बिहार के मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है नीतीश कुमार, आप सब जानते हैं। तो मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना और मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना नाम की दो महत्वाकांक्षी योजनाएं इन्होंने शुरू की हैं, ठीक। तो जो युवा उद्यमी योजना है इसके अंतर्गत आप लोन लोगे तो आपको कुछ जो है लोन के लिए आपको कुछ परसेंट जो है चुकाना पड़ेगा, लेकिन अगर आप महिला उद्यमी योजना के अंतर्गत लोन लेते हो तो आपको कोई भी जो है टैक्स जो है नहीं देना पड़ेगा उस पर, ठीक है ना। अगला आपका है अरुणाचल प्रदेश की महिला, क्या नाम है इनका? डॉक्टर तडांग मीनू। तो तडांग मीनू जो है ये राज्य की पहली और देश की दूसरी भारतीय महिला हैं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है। तो तडांग मीनू को क्या किया गया है आप याद रखना, बस खाली ये नाम याद रखना, डॉक्टर तडांग मीनू को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है। ठीक, ये अरुणाचल प्रदेश की हैं। ठीक, अरुणाचल प्रदेश की हैं। डॉक्टर तडांग मीनू को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है। इस साल की ओलंपिक में हिस्सा लेने वाले पहले ट्रांस एथलीट होंगे वेट लिफ्टर हैं ये, जिनका नाम है लॉरेल हबर्ड। ये कहाँ के हैं? न्यूजीलैंड के हैं। ठीक है ना, ये याद रखना, न्यूजीलैंड के हैं। नाम क्या है? लॉरेल हबर्ड। ये पहले ट्रांस एथलीट हैं जो कि ओलंपिक में हिस्सा ले रहे हैं। ठीक है, पहले ये पुरुष थे, उसके बाद अपना जो है जेंडर चेंज करा के महिला बन गए हैं। ठीक, तो इनका नाम क्या है? लॉरेल हबर्ड, ये आप याद रखना। अगला आपका है अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों में कोरोना टीकाकरण पर एक राष्ट्रव्यापी अभियान जिसका नाम है जान है तो जहान है स्टार्ट किया गया। तो जान है तो जहान है एक जागरूकता अभियान है कोविड नाइन्टीन के लिए। किसने स्टार्ट किया? मुख्तार अब्बास नकवी ने। ओके, ये इतना इंपॉर्टेंट आपका नहीं है। फ्लाइंग ऑफिसर माव्या सूदन, तो माव्या सूदन का नाम आप याद रखना। माव्या सूदन क्या है? तो ये जो है ये भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट के रूप में शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर, याद याद रखना ये जम्मू कश्मीर की पहली महिला है माव्या सूदन, जो जो है भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट जो है के रूप में शामिल हुई हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की पहली महिला फाइटर पायलट कौन है भारतीय वायुसेना में, तो उनका नाम है भावना कांत। ठीक है, तो भारत की ओर से जो है अगर भावना कांत, तो अगर आपसे पूछा जाए स्पेशली कि जम्मू कश्मीर की पहली महिला कौन बनी है, तो वो है आपकी माव्या सूदन। ठीक है ना। अब अगला है आपका, पहली बार भारतीय नौसेना यूरोपीय संघ नौसेना बल के साथ संयुक्त अभ्यास में भाग ले रही है। तो पहली बार जो है भारतीय नौसेना और यूरोपीय नौसेना जो है एक साथ जो है संयुक्त अभ्यास कर रही है। स्टेल्थ फ्रिगेट इसमें जो है आपका आईएनएस त्रिकंद जो है भाग ले रहा है, और ये कहाँ पे हो रहा है? ये अदन की खाड़ी में जो है दो दिवसीय अभ्यास होगा। ठीक है ना, तो दो दिन तक अभ्यास चलेगा ये अदन की खाड़ी में, पहली बार हो रहा है भारतीय नौसेना और यूरोपीय नौसेना के बीच में। ओके, अगला है कि आपका रानी रामपाल भारतीय महिला हॉकी की टीम की कप्तान बनेंगी। ठीक है, और ओलंपिक्स में, और मनप्रीत सिंह भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान बनाए गए हैं। तो मनप्रीत सिंह और रानी रामपाल का नाम आप याद रखना, मनप्रीत सिंह याद रखना, रानी रामपाल तो आपको पता ही होगा। मनप्रीत सिंह भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान बने हैं और रानी रामपाल महिला हॉकी टीम की कप्तान। भारत का आधिकारिक ओलंपिक थीम सॉन्ग, तो ये ऑफिशियल है, इसके अलावा भी और भी theme Olympic theme song launch किए गए हैं, लेकिन आप याद रखना इसको। ठीक है, ये है लक्ष्य तेरा सामने है।
तो लक्ष्य तेरा सामने है नाम का एक जो है ऑफिशियल जो है ओलंपिक थीम सॉन्ग भारत की ओर से लॉन्च किया गया है। इसे किसने गाया है? तो इसको गाया है मोहित चौहान ने, ठीक है। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन है? तो वो है नारायण रामचंद्रन। स्थापना कब हुई थी भारतीय ओलंपिक संघ की? तो ये है आपके, ये आपके हैं कौन? ये हैं आपके उन्नीस, स्थापना 1927 में हुई थी, ठीक है ना। तो पहला गाना जो गाया गया है वो किसने गाया है? वो है मोहित चौहान ने गाया है, ठीक है। अगला आपका है, ओडिशा के मुख्यमंत्री ने कोविड अनाथ बच्चों की शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए आशीर्वाद योजना शुरू किया है। तो देखिए, अब यही मैं बता रहा था कि जैसे कोविड के लिए जो बच्चे अनाथ हो गए हैं उनके लिए हर राज्य कुछ न कुछ आपका योजना स्टार्ट कर रहा है। तो ये उड़ीसा की योजना है जिसका नाम क्या रखा गया है? आशीर्वाद योजना। मुझे नहीं लगता कि ये जो है वाला क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगर आपके स्टेट का जो स्पेशली है वो वाला भले पूछा जाए, बाकी इस तरह से तो सभी राज्यों में योजना लॉन्च हो रही है तो ये वाला नहीं पूछना चाहिए। बच्चों की जिम्मेदारी लेने वाले परिवार के सदस्य को कितना मिलेगा इसमें? पच्चीस सौ रुपये प्रतिमाह, ठीक है ना। अगला आपका है, तमिलनाडु सरकार ने नोबेल पुरस्कार विजेता एस्थर डफ्लो, ठीक, एस्थर डफ्लो थी, और आरबीआई के पूर्व गवर्नर जिनका नाम है रघुराम राजन, इनको राज्य के लिए पांच सदस्यीय आर्थिक सलाहकार परिषद के रूप में नामित किया है। तो ये अभी जो है एस्थर डफ्लो जो है पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार जीता थी इन्होंने, उनके साथ अभिजीत बनर्जी के साथ में, का किसके लिए? अर्थशास्त्र के लिए। तो इनको और रघुराम राजन को, इन सबको जो है एक पांच सदस्यीय आर्थिक सलाहकार परिषद बनाया है तमिलनाडु सरकार ने, तो उसमें जो है इनको शामिल किया गया है। असम में लगाया गया दुनिया का पहला आनुवंशिक रूप से संशोधित रबड़ का पौधा। तो दुनिया का पहला आनुवंशिक रूप से संबंध संशोधित यानी कि जेनेटिक मॉडिफाइड जो है रबड़ का पौधा कहाँ पे लगाया गया है? तो वो आप याद रखना असम में लगाया गया है। रबड़ के लिए हम अधिकतर क्या याद रखते हैं? केरला याद रखते हैं, ठीक है ना। लेकिन ये जो आनुवंशिक रूप से मॉडिफाइड पौधा है ये कहाँ लगाया गया? ये लगाया गया असम में, ठीक है। और ये जो जेनेटिक मॉडिफाइड जो रबड़ का पौधा है इसको भारतीय रबड़ अनुसंधान संस्थान पुथुपल्ली कोट्टयम केरल में विकसित किया गया था। तो याद रखिए ये जो रबड़ अनुसंधान संस्थान है, भारतीय रबड़ अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो ये केरला में ही है। यहाँ पे इसको बनाया गया था, लेकिन लगाया कहाँ गया? तो लगाया गया असम में। सदी के शीर्ष परोपकारी लोगों की सूची में जमशेद टाटा शीर्ष स्थान पे हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा दान देने वाले पिछले सौ सालों में, पिछले सौ सालों में सबसे ज़्यादा दान देने वाले लोगों में जो है जमशेद टाटा, जो कि टाटा ग्रुप के संस्थापक हैं, ये जो है पहले नंबर पे हैं। इनसे ज़्यादा दान पूरे विश्व में किसी ने नहीं दिया है पिछले सौ सालों में। ओके, अगला आपका, अभिनेता हैं ये आपके विल स्मिथ, ठीक है, हॉलीवुड के अभिनेता हैं विल स्मिथ। इसने, इन्होंने अपनी आत्मकथा लॉन्च की है जिसका नाम क्या रखा है इन्होंने, इन्होंने आत्मकथा का नाम रखा है विल, ठीक है ना। तो ये आप याद रखना। तो विल जो है किसकी आत्मकथा है, तो ये विल स्मिथ की ही आत्मकथा है। न्यूजीलैंड ने भारत को हराकर पहली आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीती। तो अभी आपसे कुछ देर पहले पूछा था कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप किसने जीता है, तो वो किसने जीता है, तो वो जीता है न्यूजीलैंड ने। और बाहर हराया किसको है, तो भारत को हराया है, ठीक है। इसमें काइमल जेमिसन जो कि न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं, इनको प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया है, जबकि केन विलियमसन जो कि न्यूजीलैंड के कप्तान हैं, इनको प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया है, ठीक है ना। तो ये याद रखना कि न्यूजीलैंड ने भारत को हराया है आईसीटी, आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में, ओके। अगला आपका है डीआरडीओ ने कोविड, ओडिशा के तट से सबसोनिक क्रूज मिसाइल निर्भय का सफल परीक्षण किया। तो निर्भय जो है क्या है, तो निर्भय आप याद रखना कि निर्भय एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। तो ये सबसोनिक क्रूज मिसाइल है, याद रखना सबसोनिक है, ठीक है। नाम क्या है इसका, निर्भय है। डीआरडीओ ने इसका जो है परीक्षण किया है। इसकी मारक क्षमता लगभग कितनी है, 1500 किलोमीटर। इंपॉर्टेंट बस खाली यही है कि निर्भय क्या है, तो एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है, बस इतना याद रखना है आपको। कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी में रोल ऑफ एक्सीलेंस सम्मान जीता है। तो एयरपोर्ट की सर्विस क्वालिटी में सबसे अच्छा जो है रोल ऑफ एक्सीलेंस का सम्मान किसने जीता है, तो वो जीता है कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है। तो कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी में रोल ऑफ एक्सीलेंस का जो है अवार्ड दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया की तैराक है जिनका नाम है केली मैककियोन, ठीक है। तो ये ऑस्ट्रेलिया की तैराक है केली मैककियोन, इन्होंने 100 मीटर बैक स्ट्रोक का विश्व रिकॉर्ड तोड़ा। तो तैराकी में इन्होंने एक रिकॉर्ड तोड़ा है, ठीक है। इनका नाम क्या है, केली मैककियोन, कहाँ की हैं, ऑस्ट्रेलिया की तैराक हैं। कर्णम मल्लेश्वरी दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम कुलपति बनी। तो दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम कुलपति किसको बनाया गया है, इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखना, कर्णम मल्लेश्वरी को। और ओलंपिक पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला भारोत्तोलक हैं, ठीक है। तो ये प्रथम भारतीय महिला भारोत्तोलक हैं जो कि ओलंपिक पदक जीती थी, स्वर्ण पदक नहीं है, ओलंपिक पदक है केवल, ठीक है। तो कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक, दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम कुलपति। भारत और भूटान ने संयुक्त रूप से tax inspector without border launch किया है। तो एक जो है इन लोगों ने मिल के एक, ये एक अभियान लॉन्च किया जिसका नाम क्या है, ये है टैक्स इंस्पेक्टर विदाउट बॉर्डर। किसके किसके बीच में है, तो ये है भारत और भूटान के मध्य में, ओके। अगला आप देखेंगे राष्ट्रीय कौशल विकास निगम और व्हाट्सएप ने डिजिटल स्किल चैंपियंस प्रोग्राम शुरू करने के लिए एक गठबंधन की घोषणा की है, जिसका उद्देश्य भारत के युवाओं को डिजिटल कौशल पर प्रशिक्षित करना है। तो डिजिटल कौशल पर प्रशिक्षित करने के लिए जो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम है किसके साथ साझेदारी की है, तो वो की है व्हाट्सएप के साथ साझेदारी, ठीक है। तो कौन सा प्रोग्राम स्टार्ट किया है? डिजिटल स्किल चैंपियनशिप, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम और व्हाट्सएप के बीच में, ओके ना। अगला आपका है माइक्रोसॉफ्ट ने आधिकारिक तौर पर अपना नया विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च किया, जिसका नाम है क्या? विंडोज़ 11। अभी तक आपका क्या था? विंडो 10 था, ठीक है। 2015 में वो आया था विंडो 10, तो लगभग छः सालों बाद जो है आपका कौन आ रहा है? विंडोज़ 11 आ रहा है, ठीक। तो इसको लॉन्च कर दिया है विंडोज़ ने, माइक्रोसॉफ्ट ने, ठीक। अगला है कि केंद्र ने जारी की स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020। तो स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 जारी किया गया है केंद्र के द्वारा, जिसमें इंदौर और सूरत जो है इसने अपने समग्र विकास के लिए संयुक्त रूप से प्रथम पुरस्कार जीता है। तो ये स्मार्ट सिटी अवार्ड है, आप याद रखना कि स्मार्ट सिटी अवार्ड में जो है कौन-कौन से, इंदौर मध्य प्रदेश का है और सूरत जो है किस कहाँ का जो है शहर है, गुजरात का। तो इन दोनों को जो है संयुक्त रूप से प्रथम पुरस्कार दिया गया है। और राज्यों में जो है उत्तर प्रदेश सभी राज्यों में शीर्ष पर उभरा है, यानी कि उत्तर प्रदेश जो है पहले स्थान पे है, दूसरे स्थान पर कौन है? दूसरे स्थान पर मध्य प्रदेश है, ठीक। केंद्र शासित प्रदेशों में पहले स्थान पर ये स्मार्ट सिटी अवार्ड है, याद रखना। स्मार्ट सिटी अवार्ड में शहरों के बारे में पूछा जाएगा तो वो आपका इंदौर और सूरत ये आपके पहले स्थान पे हैं संयुक्त रूप से। उत्तर प्रदेश राज्यों में पहले स्थान पे है और केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ प्रथम स्थान पे है, ओके। अगला आपका है गोवा के मुख्यमंत्री, इनका नाम याद रखिएगा आप लोग, डॉक्टर प्रमोद सावंत, ठीक। तो ये गोवा के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। इन्होंने घोषणा की है कि गोवा जो है रेबीज मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य, तो देश का पहला राज्य है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, रेबीज मुक्त होने वाला, रेबीज जो है एक रोग होता है, ठीक। तो रेबीज मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो वो बन गया है गोवा, ठीक। गोवा की राजधानी पणजी है और इसके मुख्यमंत्री आप सभी को बताया गया अभी डॉक्टर प्रमोद सावंत, ओके। अगला आपका केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सुरेश एन पटेल बने कार्यवाहक सीवीसी, ठीक है। तो ये अभी जो है मतलब कि ये जो है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने नहीं हैं, तो ये कार्यवाहक जो है सतर्कता आयुक्त अभी बनाया गया है इनको, किसको? सुरेश एन पटेल को, ठीक। तो संजय कोठारी ने अपना कार्यकाल पूरा कर लिया था, इसलिए जो है सुरेश एन पटेल को कार्यवाहक जो है सतर्कता आयुक्त बनाया गया है, ठीक। ये जो आपके सुरेश एन पटेल हैं, ये जब तक नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति नहीं हो जाएगी तब तक जो है इस पद पर बने रहेंगे, ठीक। तो जब तक जो है नए सतर्कता आयुक्त, आयुक्त की नियुक्ति नहीं होती है तब तक ये बने रहेंगे। तो वर्तमान में कौन है अभी कार्यवाहक सीवीसी? तो वो है सुरेश एन पटेल, ठीक। तो ये वाला जो है सुरेश एन पटेल का जो है नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त जो है ये एक इंपॉर्टेंट पद होता है।
अगला है आपका झारखंड क्रिकेट संघ ने बोकारो शहर में एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाने के लिए सेल का जो यानी कि जो का steel authority of India limited है, इसके बोकारो स्टील प्लांट के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो कहाँ पे एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है? तो वो बोकारो शहर में बनाया गया है, बनाया जाएगा झारखंड राज्य में, ठीक है ना। डीआरडीओ ने उड़ीसा तट चांदीपुर से उन्नत पिनाक रॉकेट का सफल परीक्षण किया। पिनाक क्या है? तो पिनाक है एक multi barrel rocket launcher system. तो याद रखना कि पिनाक अगर पूछा जाएगा तो पिनाक है क्या? तो ये एक multi barrel rocket launcher system है, यानी कि इससे जो है रॉकेट को लॉन्च किया जाता है, ठीक है। तो इसमें लगा के रॉकेट को लॉन्च किया जाता है और एक बार में मल्टी बैरल है, यानी कि एक बार में कई रॉकेट को ये लॉन्च कर सकता है, ठीक है ना। तो पिनाक क्या है? एक multi barrel rocket launcher system है। Engineers limited, engineers India limited के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक जिनका नाम क्या है? आर के सभरवाल। याद रखना कि आर के सभरवाल को मंगोलिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है से सम्मानित किया गया है। तो मंगोलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से किसको सम्मानित किया गया है? तो वो सम्मानित किया गया है आर के सभरवाल को। और इनको जो ये अवार्ड दिया गया है उसका नाम क्या है? The order of polar star. तो the order of polar star जो अवार्ड है ये दिया गया है किसे? आर के सभरवाल को। कहाँ के ये, कहाँ का ये सर्वोच्च नागरिक सम्मान है? ये मंगोलिया का। अगला पॉइंट है आपका कि प्रवीण सिन्हा को जो है क्या बनाया गया है? इनको सीबीआई का विशेष निदेशक बनाया गया है, ठीक है। तो ये एक, एक पद होता है विशेष निदेशक, एक पद होता है निदेशक। तो जो विशेष निदेशक है ये निदेशक के बाद एजेंसी में दूसरा जो है सबसे वरिष्ठ पद होता है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि सीबीआई के निदेशक कौन है, जो कि आपसे पूछा जाएगा, ये हैं आपके सुबोध कुमार जायसवाल, ठीक है। तो सुबोध कुमार जायसवाल सीबीआई के निदेशक हैं और विशेष निदेशक कौन बनाए गए हैं? तो वो बनाए गए हैं प्रवीण सिन्हा। डीआरडीओ ने जो है एक परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है, जो कि है अग्नि प्राइम। तो ठीक है, अग्नि, अग्नि मिसाइल जो है क्या है? तो ये एक परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है। ये आप याद रखना कि अग्नि जो है परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है अग्नि प्राइम, ठीक है। अगला आपका है यूक्रेन और संयुक्त राज्य अमेरिका ने काला सागर में एक सैन्य अभ्यास किया, ये पहली बार हुआ है, ठीक है। तो इसलिए इसको आप याद रखना सी ब्रिज ड्रिल्स। तो सी ब्रिज ड्रिल्स किसके किसके बीच में हुआ? तो ये हुआ है यूक्रेन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच में। पत्रकार हैं जिनका नाम है पी साईनाथ, इन इन्होंने जापान का फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार जीता। तो फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार कहाँ का है? जापान का। और ये किसको दिया गया हाल ही में, किस भारतीय को? तो ये दिया गया पी साईनाथ को, ठीक। तो ये आप याद रखना, पी साईनाथ, जापान का फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार। अगला जो है भारत की शीर्ष तीरंदाज हैं जिनका नाम है दीपिका कुमारी, ठीक है, आर्चरी करती हैं, ये एथलीट हैं। तीरंदाजी तीरंदाजी विश्व कप में इन्होंने एक ही दिन में तीन जो है स्वर्ण पदक जीते हैं, ठीक। तो इनका नाम आप याद रखना, दीपिका कुमारी, एक ही दिन में तीन जो है स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है अभी, ठीक है, तीरंदाजी तीरंदाजी विश्व कप में। अगला है आपका भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्री जिनका नाम है प्रकाश जावड़ेकर। ये जो ये कब थे? ये थे आपके जो है June में। तो इंदौर में एक जो है नार ट्रैक्स हाई स्पीड ट्रैक का जो है उद्घाटन किया गया है, जो कि एशिया का सबसे लंबा ट्रैक है। तो आप लोग को ये याद रखना है कि एशिया का सबसे लंबे ट्रैक का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है, तो वो उद्घाटन किया गया है इंदौर में, ठीक है। तो एशिया का सबसे लंबा ट्रैक का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? इंदौर में। पीएम मोदी ने अहमदाबाद में जो है देखिए एक जेन गार्डन और एक काइजन एकेडमी का शुभारंभ किया, और ये दो नई पहलें जो स्टार्ट की जा रही हैं, ये जेन गार्डन और काइजन अकादमी ये जापानी जो है तकनीक से बनाया गया है, ठीक है ना। तो ये दो नई पहलें गुजरात में मिनी जापान बनाने के प्रधानमंत्री के विज़न का हिस्सा है। तो प्रधानमंत्री मोदी क्या करना चाहते हैं कि ये गुजरात में एक मिनी जापान बनाना चाहते हैं। इसके इसके लिए स्टार्टिंग में जो है ये दो चीज़ों का उद्घाटन किया गया, जेन गार्डन का और काइजन अकेडमी का, कहाँ पे? अहमदाबाद में। अगला है आपका यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी दुनिया के पहले शारीरिक रूप से अक्षम यानी कि दिव्यांग अंतरिक्ष यात्री को लॉन्च करेगी कौन? तो वो है आपकी यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। ओके, चीन ने बनाया दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जल विद्युत बांध। तो जल विद्युत बांध जो दुनिया का सबसे बड़ा जो है जल विद्युत बांध किसने बनाया है? तो वो बनाया है चीन ने। बैहतन बांध इसका नाम है और ये जिंसा नदी पर स्थापित किया गया है, ठीक है। तो ये दुनिया का जो है सबसे बड़ा जल विद्युत बांध है, किसने बनाया है? चाइना ने। अगला है आपका भारतीय महिला क्रिकेटर जिनका नाम है शेफाली वर्मा। शेफाली वर्मा सभी प्रारूपों में डेब्यू करने वाली भारत की सबसे युवा भारतीय खिलाड़ी हैं, ठीक है। तो शेफाली वर्मा जो है ये क्रिकेटर हैं, भारतीय महिला क्रिकेटर हैं और सभी प्रारूपों यानी कि T twenty, one day, test इन सब में जो है डेब्यू कर चुकी हैं ये, और ये डेब्यू करने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय खिलाड़ी बन गई हैं, ठीक है। कितने दिनों में इन्होंने डेब्यू किया सब में? तो सत्रह साल एक सौ पचास दिन में। भारत की राही सरनोबत, राही सरनोबत जो है ये भी शूटिंग से ही संबंधित है, ठीक है ना। राही सरनोबत ने शूटिंग विश्व कप में 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में जो है क्या जीता? तो इन्होंने जीता स्वर्ण पदक। तो राही सरनोबत किससे संबंधित है? तो ये शूटिंग से संबंधित है। मध्य प्रदेश की ऑलराउंडर हैं जिनका नाम क्या है? अंशुला राव, ठीक है। ये डोप टेस्ट में फेल हो गई, इसके बाद इनके ऊपर क्या लगा दिया गया? चार साल का प्रतिबंध लगा दिया गया। तो ये चार साल का प्रतिबंध झेलने वाली पहली महिला क्रिकेटर हो गई हैं। कौन? अंशुला राव। कहाँ की हैं? मध्य प्रदेश की, ठीक है। तंबाकू नियंत्रण में प्रयास के लिए डब्ल्यू एच ओ ने जो है डॉक्टर हर्षवर्धन को सम्मानित किया। तो तंबाकू नियंत्रण में तंबाकू दिवस कब मनाया जाता है? तंबाकू निरोध दिवस, तो वो होता है इकतीस जो है मई को, ठीक है ना, ये आप याद रखना। तो तंबाकू नियंत्रण में प्रयास करने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने किसको सम्मानित किया? डॉक्टर हर्षवर्धन को, जो कि जून में क्या थे? हमारे देश के स्वास्थ्य मंत्री थे।
रवि शास्त्री की पहली पुस्तक है ये, इसका नाम है star gazing the players in my life. 25 June को ये रिलीज की जाएगी। तो ये जो है किसकी पुस्तक थी? रवि शास्त्री की पुस्तक है स्टार गेजिंग। ठीक है, तो ये जो है हमारे जून के current affairs हो गए। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें आपको पसंद आई होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों तक भी इसको ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगले महीने का current affairs आपको फिर से मिल जाएगा जब जुलाई महीने का, जुलाई महीना आपका ख़त्म हो जाएगा तो।